जय श्री राम प्रेमी भक्तों, सुबह उठकर सबसे पहले ब्रह्म मुहूर्त में क्या करना चाहिए? प्यारे भक्तों, ब्रह्म मुहूर्त हमारे 24 घंटे का सबसे महत्वपूर्ण, सबसे शक्तिशाली और पर परम मुहूर्त होता है और इसको निकालने की या निका, निकालने की या निकलवाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। यह स्वयं में स्वयं है और 24 घंटे में यह होता ही है और अपने आप होता है, प्राकृतिक रूप से होता है। इसका जो समय है वह तीन से पाँच बजे होता है। वैसे तो इसको तीन से सूर्योदय होने तक माना गया है, लेकिन जो महत्वपूर्ण है वह तीन से और पाँच है। ये हमारे संतों ने भी बताया और ग्रंथों में भी है। इसलिए इसमें सुबह उठकर सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए, ज़रा ध्यान से सुनना और सुन करके इग्नोर मत करना, करना ज़रूर। उससे आपको बहुत कुछ प्राप्त होगा अगर आप लगातार करेंगे तो। वैसे तो संतों ने ये कहा है कि ब्रह्म मुहूर्त में उठना ही सर्वोपरि है और कुछ करना तो फिर कहने ही क्या है। सबसे पहले उठ कर के हमें, जैसे ही हमारी नींद खुलती है, हमें माता पिता और गुरु का ध्यान करना चाहिए, उन्हें मन से याद करना चाहिए। गुरु का मतलब है परमात्मा और माता पिता जिनके द्वारा यह शरीर प्राप्त हुआ है, उनको तीनों को जो प्रतिदिन सुबह उठते ही याद करते हैं, उनके जीवन में खुशहाली खुशहाली रहती है और दुख कभी आता नहीं है, परेशानी कोई होती नहीं है। और इसके आगे आप ने ये काम कर लिया तो आप अपने दोनों हाथों को खोल करके अपने दोनों हाथों को देखें कि उसमें हमारा भाग्य भी होता है और लक्ष्मी और नारायण का वास भी होता है।
पता चलेगा कि लेते समय सौ की आवाज़ आती है और छोड़ते समय हंग की आवाज़ आती है और ये सो हंग शब्द ही परमात्मा है।
और देख करके उसको चूमें और चूमने के बाद में दोनों हाथों को अपने सिर के ऊपर घुमाएँ और यह भावना करें कि परमात्मा हमें आशीर्वाद दे रहे हैं।
सोहंग शब्द बोलने से सभी भगवानों के नाम का जप होता है, सभी भगवान खुश होते हैं, क्योंकि ये वो सोहंग शब्द है जो सृष्टि के कण कण में, जर्रे जर्रे में, हर प्राणी में व्याप्त है।
और उसके बाद में आपने भगवान का, उस परमात्मा का
तो इसी नाम की महिमा सभी शास्त्रों में, वेदों में गाई गई है।
चिंतन करें, भजन करें, कीर्तन करें, ध्यान करें, जप करें, सुमरन करें और ऐसा करें जैसा आपका मन मानता है, जो आपको रुचकर अच्छा लगता है।
तो जब आप बेड पर सोने के लिए लेट जाएं तो पहले अपने शरीर को ढीला छोड़ दें और ढीला छोड़ने के बाद आपको अपनी श्वासों के ऊपर ध्यान को लेके जाना है और अपनी ऊपर जब श्वास ले तो सो बोलना है और जब नीचे श्वास छोड़ें तो हंग बोलना है।
तो अगर सुबह उठ कर के ये काम आप करेंगे तो आपके जीवन में हमेशा खुशहाली रहेगी, कोई परेशानी आएगी नहीं, कोई इस तरह की बाधा नहीं आएगी जिससे आप विचलित हो जाएं।
ऐसा आपको तीन बार करना है, श्वास लेते समय सो, छोड़ते समय हंग।
तो भक्तों, हम तो केवल बता सकते हैं, करना तो आपका काम है।
तो भक्तों, आप ऐसा करेंगे करके सो जाएं, बस तीन बार करके।
अगर आप इस तरह से करेंगे तो वास्तव में ही आपका जीवन आनंदमय बीतेगा। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं।
अब आप सोचेंगे कि तीन बार करने से क्या होंगे।
जय श्री राम।
सब।